Revision, fast revision कह लो, जो मर्जी कह लो आप। Salary, income from salary. Salary के अंदर देखा जाए तो सैलरी होता क्या है कि जब कभी आप कहीं जॉब करते हो, जब कभी भी आप कहीं पे भी जॉब करते हो, तो जॉब करने के बाद जो एम्प्लॉयर आपको सैलरी देता है, जो एम्प्लॉयर आपको पेमेंट देता है, that is called salary. जब कहीं जॉब करते हो और वहां पे एम्प्लॉयर आपको पेमेंट देगा तो उसे क्या बोलेंगे सर? सैलरी बोलेंगे। बड़ी बेसिक सी बात है। इसके बाद सैलरी के सारे प्रोविजन देख लेते हैं। सैलरी को देखा जाए तो अगर मैं पार्ट्स में डिवाइड करूं सैलरी को, तो सैलरी को हम तीन पार्ट में बांट सकते हैं। सर तीन पार्ट कौन सा सर? नंबर वन आप बांट सकते हो अलाउंसेस के रूप में, नंबर दो आप बांट सकते हो सर परक्विजिट्स के रूप में, नंबर तीन बांट सकते हो डिडक्शन के रूप में। ठीक है, तो पहले हम डिडक्शन करेंगे, फिर अलाउंसेस करेंगे, फिर परक्विजिट्स कर लेंगे। तो सबसे पहले बात करें सैलरी का फॉर्मेट आप सभी को पता है। सबसे पहले आता है सर सेक्शन 16। सेक्शन 16 क्या कहता है, इसके अंदर तीन तरीके के डिडक्शन गिवन है आपको। एक गिवन है standard deduction, that is fifty thousand rupees, new regime में नहीं मिलेगा, ओल्ड रिजिम में मिल जाएगा। उसके बाद एंटरटेनमेंट अलाउंस सिर्फ सरकारी इंप्लॉय को मिलेगा, प्राइवेट को नहीं मिलेगा। इसके अंदर लिमिट सेट है सर, एक्चुअल रिसीव वन आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट ऑफ सैलरी और आपका मैक्सिमम पांच हजार रुपये पर मंथ। सरकारी के लिए है, सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे स्टेट गवर्नमेंट, नॉर्मल के लिए नहीं है। यह है एंटरटेनमेंट अलाउंस। इसके बाद सर एक और है हमारा प्रोफेशनल टैक्स, पच्चीस सौ रुपये तक की मैक्सिमम लिमिट दे रखी है, पच्चीस सौ रुपये आपको टैक्सेबल करना है। तो ये था हमारा अलाउंसेस। कौन सा सर? यहाँ पे लिखा हुआ है अलाउंसेस। सर नए रिज्यूम के अंदर ना कोई भी सेक्शन 16 वाला अलाउंसेस आपको अलाउड ही नहीं है लेना न्यू रिज्यूम के अंदर। सबसे पहले entertainment allowances, sir entertainment allowances में 20% है आपका, मैक्सिमम पांच हजार रुपए है और दे रखा है। और आपका एक ये था आर्टिकल 276। इसके बाद हम बात करें सर अलाउंसेस के। अलाउंसेस में क्या है सर? अलाउंसेस के अंदर देखा जाए तो अलाउंसेस के अंदर एक हमारा टैक्सेबल अलाउंसेस होता है, फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेस होता है, एक होता है पार्टली टैक्सेबल, पार्टली एग्जेम्प्ट, एक फुल्ली एग्जेम्प्ट होता है। पहले हम देख लेते हैं फुल्ली टैक्सेबल, जिसके ऊपर टैक्स लगना ही अलाउंसेस मिलेगा, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट होता है सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। कई बार लगता है इसमें एग्जेम्पशन है नहीं है, कुछ पता नहीं चल पाता। तो कौन कौन से अलाउंसेस टैक्सेबल होता है सर? डीए टैक्सेबल होता है, एंटरटेनमेंट अलाउंस फुल्ली टैक्सेबल होता है, सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस टैक्सेबल होता है। इंपॉर्टेंट है, जिसपे इंपॉर्टेंट है मैं मार्क करता जाऊंगा। आपके पास टेन ईयर है, टेन ईयर के अंदर चार्ट गिवन है, फटाफट मार्क करते जाइएगा।
सर मेडिकल अलाउंस इंपॉर्टेंट है सर, पूछा जाएगा। Lunch allowance, tiffin allowance confuse करने के लिए पूछा जाएगा। ओवर टाइम अलाउंसेस, आपका servant allowance, warden allowance, non आपका practising allowance, newspaper allowance, project allowance, ये सारे जितने भी अलाउंसेस के नाम देख रहे हो ये सारे का सारे फुल्ली टैक्सेबल है। यहाँ पे कोई लिमिट नहीं लगा हुआ है, ये फुल्ली क्या रहेगा हमारा सर, टैक्सेबल रहेगा। इसमें से जिसमें मैंने स्टार लगा दिया ये सारे के सारे आपके क्या है सर, इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जामिनर पूछता है और यहाँ पे हमें कंफ्यूजन हो जाता है कि सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस में कोई लिमिट तो नहीं है, तो जी नहीं है। अब आ जाते हैं official allowance. Sir official allowances क्या होता है, जैसे कि आपको ऑफिस से पैसे दे दिया जाता है ऑफिस के पर्पस के लिए खर्च करने के लिए, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से आप सारे पैसे नहीं खर्च कर पाते और कुछ पैसे आपके पॉकेट में बच जाता है जिसको हम रिफंड भी नहीं करते अपने ऑनर को, मेरे पॉकेट में ही रह गया, दैट इज हमारे लिए बेनिफिट है। तो ऑफिशियल अलाउंसेस में क्या कहता है कि एग्जेम्पशन मिलता है सर, यहाँ पे एग्जेम्पशन अमाउंट रिसीव और amount spend whichever is lower. आपको पांच हजार रुपए दिए गए खर्च करने के लिए, आपने पांच हजार रुपए पूरे खर्च नहीं किए, आपने सिर्फ तीन हजार रुपए खर्च किए, तो दो हजार तो आपके पॉकेट में गया, दो हजार सिर्फ एड ऑन हो जाएगा आपके सैलरी में। सर ऑफिशियल अलाउंसेस का कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, uniform allowances, travelling allowances, daily allowances, helper allowances, academic allowances, conveyance allowances. इन्हीं अलाउंसेस में से ज्यादा से ज्यादा नाम इस्तेमाल किया जाता है एग्जाम के अंदर। मैं हर बच्चों को ये बोलूंगा कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एक अलाउंसेस आपके जो किताब में गिवन है उसे भी आप पढ़ लें, बाकी मैक्सिमम टाइम तक इन्हीं अलाउंसेस का नाम इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद sir specific limit allowances. Specific limit allowances कौन सी अलाउंसेस है जहां पे आपको जैसे कि children education allowances, children education allowances क्या कहता है, सौ रुपए पर चाइल्ड आपका एग्जेम्प्ट होगा, मैक्सिमम चाइल्ड दो, अगर दो से ज्यादा हुआ तो उसका क्या हो जाएगा हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। इसके बाद हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंसेस है, तीन सौ रुपए पर चाइल्ड एग्जेम्प्ट, मैक्सिमम दो। एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आया था कि एजुकेशन अलाउंसेस और एजुकेशन फैसिलिटी में क्या समझते हैं, क्या डिफरेंस है, ये बताइए। तो जो मैंने थ्योरी का पार्ट कवर करवाया था सैलरी वाला, आप देखेंगे उसके अंदर अलग से मैंने क्वेश्चन भी बताया था कि सर एजुकेशन अलाउंस और एजुकेशन फैसिलिटी में क्या डिफरेंस है। अगर आपने क्विक रिवीजन की थ्योरी देखी होगी तो अभी मैं आपको, आप जाके देखिएगा, तो जो भी पेपर था वो मार्क टू मार्क थ्योरी में तो मुझे कुछ नहीं लगा, प्रैक्टिकल में अभी ज्यादा देख नहीं पाया हूं, तो देखने के बाद हाँ एक बच्चे ने ये जरूर बोला कि सर उसके अंदर पीजीबीपी का थोड़ा सा पार्ट आ गया जो आज पेपर प्रोग्राम वालों का था। एनीवेज लास्ट में डिस्कस कर लेंगे उसको। हॉस्टल के बाद आता है sir transport allowance. Transport allowances में हालांकि हमारा ये अलाउंसेस फुल्ली टैक्सेबल होता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हैंडीकैप के लिए क्या कर दिया गया, इसको एग्जेम्प्ट कर दिया गया। कितने रुपए, बत्तीस सौ रुपए। इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे अलाउंसेस है, हिली एरिया अलाउंसेस है, अंडरग्राउंड अलाउंसेस है, ट्राइबल एरिया अलाउंसेस है, बड़े सारे अलाउंसेस है, हर किसी की लिमिट अपनी अपनी अलग है। तो प्लीज एक बार उनको बुक से देख के जरूर चाहिएगा जो कि एग्जाम है, ठीक है। आगे आ जाते हैं sir special allowance. Special allowance में, में सिर्फ एक ही रखा गया है सर, एचआरए। और मैं बात करूं ये अलाउंसेस भी न्यू रिज्यूम में अलाउड नहीं है, ये अलाउंसेस भी न्यू रिज्यूम में अलाउंसेस अलाउड नहीं है, क्योंकि ये दोनों अलाउंसेस सेक्शन टेन के अंदर कवर्ड होता है। सेक्शन टेन के जितने भी एग्जेम्पशन है न्यू रिज्यूम बोलते हैं हम नहीं देंगे लगभग लगभग।
क्या कहता है यहाँ पे सर? अलाउंसेस कहता है एचआरए के अंदर क्या है सर? एचआरए के अंदर आपको तीन पॉइंट देखने पड़ते हैं, तीन पॉइंट में से जो भी आपका होगा मिनिमम वो टैक्सेबल हो जाएगा। अब हाउस रेंट अलाउंसेस की बात करें तो थियोरेटिकल पॉइंट से हम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी बता देता हूँ हाउस रेंट आपका टैक्सेबल हो जाता है फुल्ली अगर आप अपने घर में रह रहे हो। अगर आप किराया अपने रेंट जो है आपके सैलरी का दस परसेंट से कम पेमेंट कर रहे हो तो वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। अदरवाइज आप किराए पे रह रहे हो तो आपका फुल्ली जितना एचआरए आपके कंपनी वाला दे रहा है वो पूरा का पूरा पार्ट टैक्सेबल नहीं होगा, उसमें से कुछ पार्ट आपका एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा और कुछ पार्ट टैक्सेबल कर दिया जाएगा। लेकिन सर एग्जेम्प्ट कितना पार्ट किया जाएगा तो उसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा एक कैलकुलेशन करके। सरकार ने कहा है कि तीन कैलकुलेशन लिमिट लगाएंगे, actual actual receive number one, number two आपका रेंट पेड माइनस में ten percent of salary for retirement benefit. Salary for retirement benefit क्या होता है सर? बेसिक सैलरी प्लस में डीए रिटायरमेंट बेनिफिट वाला प्लस कमीशन। काफी बच्चों का डाउट आता है सर कमीशन कौन सा, सेल्स टर्नओवर के ऊपर जो फिक्स परसेंटेज होता है वो कमीशन की हम बात कर रहे हैं। तो सर इसके बाद तीसरा होता है आपका या तो 40 परसेंट हो जाता है सैलरी फॉर रिटायरमेंट बेनिफिट का, या फिर हो जाता है हमारा 50 परसेंट, डिपेंड ऑन सिटी। अगर चार मेट्रो सिटी के अंदर है तो कितना है सर 50, अदरवाइज आपका 40। जो इसमें से कम होगा लोअर वो टैक्सेबल हो जाएगा। सर यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कैलकुलेशन बड़े ध्यान से करिएगा, अलग से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्या सर यहाँ पे फैक्टर जैसे जैसे चेंज होंगे उतने टुकड़े करके आपको इसके कैलकुलेशन करने पड़ेंगे। रेगुलर क्लास के अंदर हमने सारी चीजें देखी हुई है ये। इसके बाद sir exempted allowances, exempted allowances वो है जो कि पूरी तरीके से एग्जेम्प्ट है सर, टैक्सेबल नहीं है। और मजे की बात आप ध्यान रखना, एग्जेम्प्टेड इनकम के अंदर ये भी आता है, ये भी आता है और ये भी आता है। अगर एग्जेम्प्टेड पूछ लेना कोई भी चार एग्जेम्प्टेड इनकम बताओ तो मैं इनमें से कोई भी चार पॉइंट लिख सकता हूं, ये पार्ट उसके अंदर कवर्ड है जो चैप्टर नंबर थ्री है। सर कौन कौन से फुल्ली एग्जेम्प्टेड होते हैं, मतलब सर देना ही नहीं है। डेली आपका जो अलाउंसेस दिया जाता है एमपी और एमएलए को, एमपी एमएलए को जो भी अलाउंसेस दिया जाता है वो क्या होता है sir, fully exempt. Allowances receive by the जज of high court and supreme court को जो भी अलाउंसेस दिया जाएगा सब एग्जेम्प्ट है sir. Allowances receive by government employee rendering service outside India, जो इंडियन एम्बेसी वगैरह में काम करते हैं सरकारी, जैसे मान लो आ, इंडिया के अंदर जो विदेश मंत्री वगैरह है या जो बाहर काम कर रहे हैं, बाहर एम्बेसी वगैरह में काम कर रहे हैं, बाहर इंडिया के पर्पस के लिए काम कर रहे हैं सरकारी एम्प्लॉय, तो उसके कोई भी अलाउंसेस क्या होता है टैक्सेबल, चाहे जितना मर्जी उसको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस मिल जाए, चाहे जितना मर्जी उसको हाउस रेंट अलाउंसेस मिल जाए, सब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये पार्ट था सर हमारा केस का सर अलाउंसेस में। इसमें कुछ बातें याद रखने वाली है जो कि नोट में लिखा हुआ है। नोट में क्या लिखा हुआ है सर, मेट्रो सिटी के अंदर कौन कौन से शहर आएंगे, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई। जो यहाँ पे लिखा हुआ है कौन कौन से शहर आएंगे, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई आएगा। और sir when the silent dearness allowances के बारे में कुछ ना बोला जाए तो आपको मानना है कि dearness allowances form part of the not part of the computing retirement benefit. मतलब जब कुछ ना बोला जाए डीए में तो मान लेना भैया ये डीए रिटायरमेंट बेनिफिट वाला नहीं है। और जो भी मानो मैं तो कहता हूं उसके लिए नोट स्पेशली देना होगा, तब जाके आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। हर किसी के लिए नोट देना पड़ेगा आपको। चलिए सर अलाउंसेस के बाद अब आ जाते हैं हम परक्विजिट्स पे। सर परक्विजिट्स थोड़ा सा लंबा रहने वाला है। परक्विजिट्स में सबसे पहले पॉपुलर है हमारा rent free accommodation. Rent free accommodation, accommodation का मतलब कुछ नहीं है सर, घर दिया जा रहा है आपको। अब घर दो तरीके से दे सकता है मालिक, या तो मालिक ने खुद का घर दे रखा आपको अपने घर पे रहने के लिए, भाई मेरे फर्स्ट फ्लोर पे रह ले जाके, या हो सकता है कि भैया मालिक ने किराए पे लिया और फिर आपको रहने के लिए दिया। आप घर में मजे से रह रहे हो, किराया मकान मालिक आपसे किराया नहीं मांगने आता, मालिक से मांगने के लिए जाता है। तो ऐसे बोलते हैं हम रेंट फ्री अकोमोडेशन। अब यहाँ पे एक ट्विस्ट और आ जाता है कि या तो घर के अंदर सारा सामान सुख सुविधाएं दे रखी है, टीवी दे रखा है, फ्रिज दे रखा है, एसी दे रखा है, या फिर भैया घर दे रखा है, अपना सामान खुद लाओ और खुद रहने लगो। अगर आपको सारा सामान घर के अंदर भर के दिया हुआ है तो याद रखिएगा जितने भी सामान दे रखा है उसके कॉस्ट प्राइस का, बुक वैल्यू का नहीं, कॉस्ट प्राइस का टेन परसेंट टैक्सेबल हो जाएगा। अगर मान लेते हैं मैं कहूं एसी मेरा दो लाख रुपए का और उसका बुक वैल्यू अस्सी हजार रुपए है, तो आप दो लाख का दस परसेंट लेंगे, बुक वैल्यू से कोई लेना देना यहाँ पे नहीं है। दस परसेंट डेप्रिसिएशन का रेट नहीं है, गवर्नमेंट ने रेट फिक्स किया कि दस परसेंट उसके पार्ट में टैक्सेबल हो जाएगा। ये किसकी बात कर रहे हैं सर, सामान अगर दे रखा है। अब बात करते हैं सर ये जो सुविधा है ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को भी मिल सकता है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को भी मिल सकता है। अगर बात करें हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में जो लाइसेंस फी होगा, जो उसका लाइसेंस फी होगा सिर्फ वो टैक्सेबल होगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में क्या होगा सर, जो उसका लाइसेंस फी होगा सिर्फ वो पार्ट टैक्सेबल होगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में देखना पड़ेगा कि भैया ये घर आपको दिया क्यों गया है, ये घर उसने अपने खरीद के दिए हैं या किराए पे लेके दिया है। अब पहले बात कर लेते हैं, अगर उसका खुद का मालिक का घर है तो वहां पे लिमिट चेक करोगे, अगर ऑन्ड है तो क्या है ऑन्ड करोगे, पंद्रह परसेंट सैलरी में हो जाएगा। अगर वहां की जनसंख्या पच्चीस लाख रुपए से ज्यादा है, पच्चीस लाख से ज्यादा है जनसंख्या, दस परसेंट आपका सैलरी का पार्ट हो जाएगा। अगर वहां की जनसंख्या कितनी है सर, पच्चीस लाख से एक्सीड नहीं करती, लेकिन दस और पच्चीस के बीच में है, यानी सर पच्चीस लाख से ऊपर की पॉपुलेशन, दिल्ली की तो पच्चीस लाख से ऊपर की पॉपुलेशन है, कितने परसेंट टैक्सेबल हो जाएगा, पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी। ऐसा एरिया जहां का पॉपुलेशन दस से लेके पच्चीस के बीच में, उसकी कितने लग जाएंगे सर, दस परसेंट। और जहां पे दस लाख रुपए से एक्सीड नहीं करता यानी बिलो है, वहां पे कितना लग जाता है सर, साढ़े सात परसेंट मैक्सिमम मान के चलो। हर जगह की तो पॉपुलेशन अब पच्चीस लाख से ऊपर ही है, तो वहां पे कितना लगेगा सर, पंद्रह परसेंट लगेगा। लेकिन सर मुद्दे की बात आती है सर पंद्रह और दस किसका, सैलरी। सैलरी का मीनिंग बहुत अलग है इस यहाँ पे। सैलरी का मीनिंग यहाँ क्या कहता है सर, सबसे पहले बेसिक सैलरी सर, फिर डीए लो सर, डीए कौन सा सर, रिटायरमेंट बेनिफिट का लो, फिर सर बोनस लो, फिर कमीशन लो सर, कमीशन कौन सा सर, ऑल कमीशन यहाँ पे लेना है सर। इसके बाद अलाउंसेस लो सर, कौन सा अलाउंसेस लेना है, ऑल अलाउंसेस लेना है जो टैक्सेबल है। जैसे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस पांच सौ मिला, सौ एग्जेम्प्ट हो गया चार सौ, तो यहाँ पे चार सौ रुपए जोड़ो, ठीक है। इसके बाद क्या लेना है सर, और जितने भी टैक्सेबल, बस अब टैक्सेबल अलाउंसेस के डेफिनेशन में तो बहुत सारी चीजें आ गई, टेलीफोन अलाउंसेस आ गया, यूनिफॉर्म अलाउंसेस आ गया, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस हो गया, एचआरए आ गया, ये सब कुछ आ जाएगा। यानी जो पीछे हमने अलाउंसेस वाला पार्ट देखा था चार्ट, वो पूरा अलाउंसेस यहाँ पे कवर्ड होगा। परक्विजिट्स नहीं होगा यहाँ पे कवर, ये ध्यान रखिएगा। रिटायरमेंट बेनिफिट का कोई पार्ट नहीं कवर्ड होगा, लेकिन हाँ आपका यहाँ पे अगर एरियर ऑफ सैलरी रिसीव करते हो तो आ जाएगा, एरियर ऑफ सैलरी रिसीव करोगे तो आ जाएगा यहाँ पे। तो सर यहाँ पे लिखा हुआ है, बड़ी सीधी सी बात है सर, सैलरी का मतलब क्या है? सैलरी की मतलब कि अगर हम बात करें, कहता है डियरनेस अलाउंसेस, सैलरी में क्या होगा, dearness allowances only for the retirement benefit, if retirement benefit है तो। कमीशन एनी टाइप ऑफ, कोई भी कमीशन चलेगा सर, कमीशन कौन सा, एनी टाइप ऑफ, कोई भी चलेगा। बोनस ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस, सारे टैक्सेबल अलाउंसेस, चाहे एचआरए हो, सीसीए हो, एक्सेट्रा। और fee any taxable monetary payment, कोई भी मॉनेटरी पेमेंट के रूप में आपको दिया जा रहा है तो इसका मतलब यहाँ पे सैलरी के अंदर ऐड हो जाएगा और उस सैलरी का 15% या फिर 10% या फिर 7.5% कुछ भी आपके सैलरी के अंदर जोड़ दिया जाएगा with the name of RFA. अगर घर फर्निश्ड है तो उसके साथ साथ 10% और उसका कॉस्ट ऐड कर दिया जाएगा आपका। ये क्या है हमारा, जब घर हमारा खुद का था और फर्निश्ड हुआ तो वो तो अलग से ही लगेगा। इसके बाद दूसरी साइड बात करते हैं सर, अगर घर आपने किराए पे ले रखा हो तो क्या होगा? सर घर आपने किराए पे ले रखा तो बड़ी सीधी सी बात बोली है कि जितना मकान मालिक रेंट, जितना भी तुम्हारा मालिक रेंट पेड करेगा ना, जितना वो रेंट पेड कर रहा है तुम्हारे लिए तो बेनिफिट हो रहा है वो, और 15% ऑफ द सैलरी दोनों में से जो लोअर है वो टैक्सेबल कर दिया जाएगा। कहता है टैक्सेबल वैल्यू क्या सर, टैक्सेबल वैल्यू क्या, मैं इधर आ गया, टैक्सेबल वैल्यू क्या कहता है सर, 15% सैलरी और एक्चुअल रेंट पे whichever is lower. Sir salary का मतलब क्या है, 15% का मतलब क्या है, वही 15% का मतलब है जो कि हमने अभी पहले देखा था। सर अगर यहाँ फर्निश्ड हुआ तो अलग से 10%, जी हाँ यहाँ पे फर्निश्ड हुआ तो अलग से 10%। लेकिन सर अगर मालिक ने एसी किराए पे लेके हमें दे दिया है तब क्या करेंगे, तो जितना किराया मालिक पेड कर रहा है एसी का वो सारा का सारा आपका सैलरी का पार्ट माना जाएगा। मालिक का खुद का है तो 10%, मालिक ने भी किराए पे लिया है तो वो फुल्ली किराया, वहां कोई 15% लोअर लिमिट नहीं लगता। और दूसरी चीज याद रखिएगा, जितना भी आपका आरएफए आएगा, मालिक आपसे कोई रिकवरी कर रहा है तो उसमें से क्या कर देंगे आप, माइनस कर देंगे। बड़ी सिंपल सी बात है सर। इसके बाद आ जाते हैं, इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो कि बहुत रेयर पूछा जाता है लेकिन आपको पता होना चाहिए। जैसे आपका कुछ एग्जेम्प्टेड हो जाता है अगर आपको रहने की सुविधा दी जाए तो एग्जेम्प्टेड। जैसे for example rent free official residence provide union minister leader of opposition in the parliament official, इनको अगर दिया जाता है ना तो ये रेंट फ्री हो जाता है। Rent free official residence provide जज, सुप्रीम कोर्ट को जज को दिया जाएगा तब भी भैया आपको घर दिया गया, आपका कोई सैलरी का पार्ट टैक्सेबल नहीं होगा। एग्जेम्प्टेड परक्विजिट्स है ये, वो क्या था, exempted allowances. Accommodation provide the mining site, mining site मतलब एक वर्कर है, वर्कर को मैंने बोला जा भाई तेल के कुएं में कूद जा, यहाँ पे तेरे को करना है, सारा काम वहीं से करना है, तो माइनिंग का काम है वहां पे आसपास। मैंने बोला घर यहीं बना देते हैं, यहीं रहियो, मेरे जमीन पे घर बना रखा है, तो उसको भी तो अकोमोडेशन दिया जा रहा है। तो ऐसे व्यक्ति को अगर अकोमोडेशन दिया जाता है तो क्या कहते हैं, फुल्ली एग्जेम्प्ट माना जाएगा, क्योंकि बहुत खतरनाक काम कर रहे हैं भाई वो, तो उनको जो कि किस काम पे करते हैं, माइनिंग पे काम कर रहे हैं, डैम पे काम कर रहे हैं, पावर जनरेशन पे काम कर रहे हैं, बहुत रिमोट एरिया है, ऐसी जगह पे हिली एरिया पे काम कर रहे हैं, तो उनको घर दिया जाएगा तो क्या हो जाएगा सर, फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं सर होटल। आपको कई बार ना होटल की फैसिलिटी दे दी जाती है सर। होटल का मतलब सर आप जाइए, यहां से आपका तबादला कर दिया गया, आपका ट्रांसफर कर दिया गया, ऐसे में आपको होटल दिया जाएगा रहने के लिए। तो सर जब आपको होटल रहने के लिए दिया जाएगा तो बड़े ध्यान से रहिएगा आप कि होटल के अंदर क्या कहा गया सर कि टैक्सेबल हो जाएगा 24% सैलरी और एक्चुअल चार्ज बाय द. अगर हमने एक होटल दिया, ताज होटल में दिया तो 24% सैलरी का या जितना ताज होटल का किराया है, विच एवर इज, कौन सा, विच एवर इज लोअर, वो आपके सैलरी में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन याद रखिएगा होटल में आपको 15 दिन की रहने की फ्री ऑफ कॉस्ट इजाजत दे दी जाती है। यानी अगर होटल में रहते हैं आप तो सर टैक्सेबल है, कितने परसेंट सर, 24% या एक्चुअल होटल का किराया, विच एवर इज लोअर। लेकिन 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 आप अगर होटल के अंदर रुकते हैं सर कितने दिनों के लिए, if transfer employee accommodation provide in up to 15 days, 15 दिनों के लिए अगर आप होटल के अंदर रुकते हैं तो चिंता की बात नहीं है, वो आपकी सैलरी में नहीं जोड़ा जाएगा। इसके साथ साथ और आगे क्या देखें सर, आपको दो घर मिल गए सर, दो घर मिल गए सर, दो घर कैसे, आपका ट्रांसफर दिल्ली से कर दिया गया, पंजाब कर दिया गया। आपका दिल्ली में भी एक रेंट फ्री अकोमोडेशन दिया गया था, एक पंजाब में भी आपको रेंट फ्री अकोमोडेशन मिल गया, तो दो दो घर हो गए। दिल्ली वाला घर आपने खाली नहीं किया, सिर्फ सामान पड़ा हुआ, लेकिन रह नहीं रहे हो। पंजाब वाले घर में आप रह रहे हो, तो आपके सैलरी में कौन से वाला रेंट फ्री आरएफए जोड़ा जाएगा? तो गवर्नमेंट कहता है भैया एसएससी तेरी मर्जी है, जो तेरे को कम लगता है ज्यादा लगता है वो जोड़ ले, लेकिन कितने घर का जोड़ा जाएगा, सिर्फ एक घर का जोड़ा जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट ने यह भी कहा 90 दिन तक तेरे को देखेंगे, 90 दिन तक अगर तूने दोनों घर ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है तो, तो दोनों घर का आरएफए तेरी सैलरी के अंदर जोड़ दिया जाएगा, सिर्फ एक नहीं जोड़ा जाएगा, दोनों घर का जोड़ दिया जाएगा, फिर एक नहीं जोड़ा जाएगा। पास होना है क्या करें, बच्चे पूछ रहे हैं पास होना है क्या करें। चलिए सर ये था आरएफए, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम में पूछा जाता है। देखो मैं इंपॉर्टेंट कहने का मतलब है सर एग्जाम में पूछा जाता है, दैट्स इट। ये क्या चल रहा है, उल्टा हो गया। हम्म, इस, नहीं अब सही चलेगा ना आगे। चलिए सर, आरएफए के करने के बाद क्या है सर? आरएफए के करने के बाद है आपका interest free loan. Interest free loan, interest free loan क्या होता है, कई बार पूछा जाता है। तो इंटरेस्ट फ्री लोन या कंसेशनल लोन आपका टैक्सेबल हो जाता है ये, लेकिन कुछ बातें याद रखना है। बीस हजार रुपए का लोन लेगा तो सरकार बोलोगे क्या तुम बेनिफिट ले रहे हो, बीस हजार का कोई लोन लिया जाता है, छोड़ो हटाओ, इसका कोई सैलरी में नहीं जोड़ा जाएगा। अगर बहुत हैवी बीमारी के लिए ले लेते हो तो गवर्नमेंट बोलेगा भैया तूने बीमारी के लिए लोन लिया है, तब भी इसका कोई बेनिफिट सैलरी में नहीं जोड़ा जाएगा। एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को दस लाख रुपए का लोन दे दिया, बोला जब ब्याज फ्री है, तो <clears throat> गवर्नमेंट बोलती है ऐसे कैसे ब्याज फ्री है, एम्प्लॉय के सैलरी में हम जोड़ेंगे। अब एम्प्लॉयर बोलता है मैंने तो कोई इंटरेस्ट नहीं लिया, गवर्नमेंट बोलता है कि भैया तूने नहीं लिया तो हम चेक करेंगे एसबीआई का रेट, लेकिन एसबीआई का रेट कौन सा होगा, last day first day of the previous year का जो एसबीआई का रेट होगा उसी रेट से आपके सैलरी में इंटरेस्ट निकाल के जोड़ दिया जाएगा। आगे क्या कहता है, interest rate maximum outstanding balance end of the month, month के एंड में आउटस्टैंडिंग बैलेंस है वही जोड़ा जाएगा। मान लो मैंने एक चार को लोन लिया पांच लाख रुपए का और मैंने क्या करा उनतीस चार को इसी महीने मैंने लोन लौटा दिया, कितने का सर, पूरे पांच लाख रुपए, मतलब मेरे को नहीं चाहिए लोन, मैंने लौटा दिया, तो क्या मेरे सैलरी के अंदर जुड़ेगा? जी नहीं जुड़ेगा। लेकिन अगर यही चीज मैं एक पांच को लौटाऊंगा तो बिल्कुल जुड़ेगा, लेकिन कितने महीने का जुड़ेगा, सिर्फ यानी जो लास्ट मंथ के डेट पे आउटस्टैंडिंग होगा सिर्फ उसी के ऊपर कैलकुलेट करना। अगर आपने पहले पेमेंट कर दिया तो उसका कैलकुलेशन नहीं होगा। एक्सेप्शन भी मैंने बता दिया, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए लेंगे तो ये रहेगा। तो एक बात ये ध्यान रखना, काफी बच्चे परेशान रहते हैं सर इंटरेस्ट फ्री लोन, तो last day of the month, month के हर महीने की लास्ट में कितना कर्जा है उस पर इंटरेस्ट निकालिए। जैसे मैंने कहा जैन में, फेब में आपकी किस्तें जा रही थी, आपके मान लेते हैं लोन दस लाख रुपए का था, तो जैन में तो दस लाख का था, आपने क्या करा एक फेब को किस्त दे दिया एक लाख रुपए, तो फेब के मंथ में तो आपके ऊपर कितना कर्जा रहा, तो सर दस लाख रुपए आपने कितने महीने यूज किया, सिर्फ एक ही महीने तो यूज किया, तो दस लाख पे अगर दस परसेंट मान लेते हैं तो इंटू में एक बटे में बारह, इस तरीके से आप निकालेंगे। समझ रहे हो बात आप? अब फेब के मंथ में कितने महीने के लिए यूज किया आपने, एक महीने का, तो इसी तरीके से एक एक महीने करके निकाल के आप पूरा कैलकुलेट कर सकते हो। सर इसके बाद बात करते हैं ट्रेवलिंग अकोमोडेशन, आपका ट्रेवलिंग के लिए जो दिया गया है, तो सर ट्रेवलिंग के लिए क्या कहता है, ट्रेवलिंग अकोमोडेशन आपका touring the other expense employer calculate only the vacation के लिए, तो accommodation incurred by the employer जो आपको घूमने फिरने के लिए दिया गया, which service office general public less amount recover, तो जितना आपको ऑफर दिया गया है, जितने में आपने उस सर्विस को ऑक्यूपाई किया है, जितना आपसे रिकवर करेगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। सैलरी में बड़ी सीधी सी बात है सर, अगर आपको एम्प्लॉयर कोई भी फायदा पहुंचा रहा है तो आपके सैलरी का पार्ट है, लेकिन आपसे उसके बदले कुछ एम्प्लॉयर चार्ज भी कर रहा है तो उसे क्या कर दिया जाएगा, माइनस कर दिया गया। फ्री मील कई बार पूछा जा चुका है, तो बोला जाता है फ्री मील जब भी देंगे ना तो पचास रुपए पर थाली, थाली समझते हो ना, प्लेट जो होता है, तो पचास रुपए तक तक तो एग्जेम्प्ट है, लेकिन आपको अगर दो सौ ढाई सौ का थाली दिया जा रहा है तो पचास एग्जेम्प्ट कर लीजिए, दो सौ का है तो डेढ़ सौ आपके सैलरी में क्या कर दिया जाएगा, ऐड कर दिया जाएगा। अगर सौ दिन तक आपको ये थाली दी गई तो आपको सौ से मल्टीप्लाई करके ऐड करोगे। लेकिन आप याद रखना मील के अंदर आपका अल्कोहल नहीं होना चाहिए, अल्कोहल नहीं होना चाहिए। इसके अंदर टी स्नैक्स जितने भी मिलेंगे आपको, चाहे आपको पचास का हो चाहे पाँच सौ का, पूरा फ्री माना जाएगा, वो आपके सैलरी का पार्ट नहीं है। कहता है free meal in remote area, remote area में तो पूरा एग्जेम्प्ट है, टी नॉन अल्कोहल जितने भी है वो पूरा एग्जेम्प्टेड है, ये नोट याद रखना। और पचास रुपए पर मील, पर मील का मतलब पर प्लेट है वो। चलिए सर गिफ्ट की बात कर लेते हैं। अगर गिफ्ट कैश में मिला तो भैया पूरा टैक्सेबल, कैश का तो कोई गुंजाइश नहीं है। कैश के अलावा मिला तो आपका फुल्ली, आपका अगर गिफ्ट कैश में मिला फुल्ली टैक्सेबल, गिफ्ट काइंड में मिला तो पांच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है, बाकी टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ पे दोनों ऑप्शन है। कई लोग बोलते हैं सर पांच हजार रुपए तक मिला, अगर आपको इक्यावन सौ मिल गए तो, कई लोग का बोलना है सर लॉ क्लियर नहीं कहता इक्यावन सौ टैक्सेबल होगा, कई लोग बोलते हैं सर कितना टैक्सेबल होगा, सो आपकी मर्जी है, जो मर्जी करिए, दोनों करेक्ट माना जाएगा। लेकिन जो अदर सोर्स में किया था पचास हजार वाली लिमिट, पचास हजार अगर आपको एक रुपये भी मिलता है तो कितना टैक्सेबल हो जाएगा पूरा है। तो सेम यहाँ पे भी कंफ्यूजन है, इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों ऑप्शन दे दिए हैं कि एंटायर अमाउंट टैक्सेबल और value excess of five thousand is taxable. Law के अंदर थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट किया हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग लिखा हुआ है। थ्री सेवन की बात करते हैं, क्लब स्पोर्ट्स। अगर आपको कोई क्लब स्पोर्ट्स के लिए आपका एडमिशन करवाया जा रहा है, आपका फी पे किया जा रहा है, तो फुल्ली आपके सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। आपसे कोई अमाउंट रिकवर है तो उसे माइनस कर देंगे। सर आ जाते हैं मूवेबल एसेट्स। मूवेबल एसेट्स की बात करें तो यहां से इंपॉर्टेंट फिर से स्टार्ट हो जाता है मूवेबल एसेट्स। सर क्या चल रहा है, ये परक्विजिट्स चल रहा है। मूवेबल एसेट्स में आपको या तो आपको दे ही दिया जा रहा है या तो आपको यूज करने दिया जा रहा है, दो ही कहानी हो सकता है। या तो मैंने बोला ले भाई तू ले जा इस एसेट्स को, तेरा हो गया ये, या फिर मैं बोलूंगा यूज कर ले फिर लाके दे देना। तो पहले हम बात कर लेते हैं क्या, यूज। यूज यूज के अंदर अगर आपको लैपटॉप और कंप्यूटर दिया जाता है तो नॉर्मली आज के टाइम पे तो हर किसी को लैपटॉप कंप्यूटर दिया ही जाता है, वर्क फ्रॉम होम में तो सबको ही दिया जाता है। तो गवर्नमेंट ने बोला लैपटॉप कंप्यूटर अगर दिया जाएगा तो फुल्ली एग्जेम्प्ट, इसके लिए हम कोई टैक्सेबल नहीं लेंगे। और अगर कोई अदर एसेट्स है तो हम कितना ले लेंगे, दस परसेंट। तो यही तो मैं कह रहा था कि अगर फर्निश्ड हाउस होगा, आपके घर में फर्नीचर एसी वगैरह होगा, तो आपको यूज करने के लिए ही तो दिया जा रहा है, तो कितना टैक्सेबल कर दिया गया था वहां पे, दस परसेंट। लेकिन वहां पे लैपटॉप या कंप्यूटर उस घर में होगा ना पड़ा हुआ तो टैक्सेबल नहीं होगा। सर इसके बाद अगर आपने यूज कर लिया, उसके बाद मालिक क्या कहता है, सर एक काम करो यार इसे ले जाओ आप। तो जब आप ले जाओगे उसे उठा के तो देखना पड़ेगा, अगर आपको लैपटॉप और कंप्यूटर दिया जा रहा है, बोल रहा है अब एग्जेम्प्ट नहीं करेंगे, आप कितना टैक्सेबल करेंगे हम, पचास परसेंट। किस मेथड से, डब्ल्यूडीवी से। लेकिन अगर मोटर कार है तो कितना टैक्सेबल करेंगे, किस मेथड से, लेकिन अगर आपका अदर एसेट्स है तो टेन परसेंट करेंगे किस मेथड से, सिर्फ एक यहाँ पे एसएलएम है और एक पावर जनरेशन वगैरह में हमारा एसएलएम का यूज किया गया है, बाकी हर जगह income tax डिपार्टमेंट कहता है कि हम क्या मानेंगे, डब्ल्यूडीवी। तो जो भी आपके वैल्यू होगा, मान लेते हैं कि मैंने एक एसेट्स खरीदा पचास हजार रुपए का और मैंने तीन साल पहले इस्तेमाल किया, तो पहले साल का डेप्रिसिएशन पांच हजार रुपए, बचे पैंतालीस हजार, या मान लो एक, एक साल ही यूज किया तो मेरा बुक वैल्यू आता है, ये बुक वैल्यू बोल लो या फिर डब्ल्यू डी वी वैल्यू बोल लो, कितने का आता है सर, पैंतालीस। अब मैंने अपने एम्प्लॉय को बोला जा ले जा तू तीस हजार में, क्या याद रखेगा तू भी, तो उसको मैंने कितने रुपए का फायदा पहुंचा दिया, पंद्रह, तो उसके पंद्रह हजार रुपए उसके सैलरी में क्या हो जाएगा सर, ऐड हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। बड़ी सीधी सी कहानी है यहाँ पे सैलरी के अंदर। लेकिन अगर उस एम्प्लॉय को मैंने बोला कि भाई तू ये सामान ले रहा है, तेरे को पचास का बेचेंगे, तो उस केस के अंदर फिर कुछ भी उसके सैलरी में टैक्सेबल नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। कई बार ऐसा भी होता है कि एसेट्स का बुक डब्ल्यूडीवी वैल्यू है ही नहीं, कुछ नहीं है, जीरो है, मैंने उसको दे दिया फ्री में तो, तो कोई टैक्सेबल ही नहीं है। लेकिन मैंने उससे पैसे ले लिए तब भी कोई टैक्सेबल नहीं होगा क्योंकि उसका डब्ल्यूडीवी वैल्यू क्या है, जीरो है। वही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। अब मैंने जो अभी बात बताई जीरो वाला, complete year mean actual completed year in date of acquisition, यहाँ पे भी वही वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा, एक सौ अस्सी दिन से लेस देन एक सौ अस्सी दिन से ज्यादा वाला जो डेप्रिसिएशन सेक्शन बत्तीस में किया था। Date of transfer of assets कहता है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में ये सारी चीजें इंक्लूडेड होती है। Transfer of assets useful life ten year minus nil, तो ये जीरो भी हो सकता है अगर आपका एसएलएम, वैसे देखो हालांकि इसका तो कभी जीरो होगा नहीं, जीरो किसका होगा सर, एसएलएम वाले का जीरो होना पॉसिबल है। अगली बात करते हैं हम सर किस चीज की, परक्विजिट्स। डोमेस्टिक सर्वेंट, कोई भी आपको नौकर चाकर प्रोवाइड किया जाता है, सर्वेंट प्रोवाइड किया जाता है, अटेंडेंट, वॉचमैन, कुछ भी प्रोवाइड किया जाए सर फुल्ली टैक्सेबल है, बिना सोचे समझे पूरा आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, इसमें सोचने की कोई जरूरत ही नहीं है। सप्लाई आपको गैस इलेक्ट्रिसिटी वगैरह करते हैं तो सर फिर भी फुल्ली, फुल्ली टैक्सेबल है। यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है कि अगर हम आपको इलेक्ट्रिसिटी वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो मैं एनडीपीएल हूं तो मेरा जितना कॉस्ट लग रहा है ना वो टैक्सेबल हो जाएगा, सीधी सी बात है। और अगर मैं एनडीपीएल नहीं हूं और, और कहीं काम कर रहे हो तो जितना घर पे बिल आ रहा है उतना आपकी सैलरी में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। यही बातें लिखी है। अब इसके बाद एजुकेशन फैसिलिटी, ये प्रोग्राम में एक क्वेश्चन आया था एजुकेशन फैसिलिटी और एजुकेशन अलाउंसेस, तो allowances children education allowance, hostel expenditure allowance, और ये आ गया सर क्या, एजुकेशन फैसिलिटी। तो सर एजुकेशन फैसिलिटी में देखा जाए तो क्या कहता है, एजुकेशन फैसिलिटी का मतलब है कि भैया एम्प्लॉयर को भी पढ़ाना है, उनके बच्चे को भी पढ़ाना है। अगर एम्प्लॉयर ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है तो बोलेंगे जा भाई पहले सीख के हमारा काम क्या होगा, आसान होगा। तो अगर एम्प्लॉयर को मैंने बोला सीख के हमारा काम आसान होगा तो फुल्ली एग्जाम्प्ट, कोई टैक्सेबल की बात ही नहीं है। अब मैंने बोला भैया कि भैया तू तो पढ़ लिया, एक काम कर तू अपने बच्चे को भी पढ़ा ले, तो ऐसे सिचुएशन में वहां पे टैक्सेबल हो जाएगा। तो क्या कहता है यहाँ पे education facility, sir education facility member of employ household, किसी मेंबर को भी दिया जा सकता है। Yes, education training facility employ not taxable, अगर उसको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया तो not taxable. School fee of the employ children paid member by employ taxable under section 72 subsection आपका फोर के अंदर आपका टैक्सेबल हो जाएगा। In case of employer specified, तो आज की डेट में मैं कहूँ ना, एक जगह कई बार स्पेसिफाइड की बात होती है, तो स्पेसिफाइड हर एक एम्प्लॉय है जिसकी सैलरी पचास हजार रुपए से ज्यादा वो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय है, तो हर किसी की पचास हजार रुपए से ज्यादा ही है, तो हर एम्प्लॉय क्या है, स्पेसिफाइड है। कहता है कि अगर फ्री एजुकेशन एम्प्लॉय प्रोवाइड करेंगे चिल्ड्रन को school maintain by the employer, तो कहानी यहाँ पे घूम फिर के आ जाती है, या तो डीपीएस में आपका बच्चा पढ़ रहा है और आप भी मास्टर जी और आपका भी वहीं पे पढ़ा रहे हो डीपीएस में, तो आपका बच्चा भी डीपीएस में पढ़ रहा है और आप भी डीपीएस के अंदर पढ़ा रहे हो, तो ऐसे सिचुएशन में आपके बच्चे का कितना पार्ट टैक्सेबल होगा। आप सिमिलर स्कूल देख लीजिए साइड में जो भी मिले, डीपीएस या डीएवी कोई भी स्कूल मिल जाए, उसकी फीस जितनी होगी ना उस स्कूल में, अगर मान ले आपके बच्चा पांचवी क्लास में पढ़ रहा है तो वहां के पांचवी क्लास की जो भी फीस होगी वही आपकी सैलरी के अंदर एड ऑन हो जाएगा। दूसरा कंडीशन हो सकता है भैया आपका स्कूल नहीं है, आपका मालिक किसी स्कूल में एडमिशन करा देता है और वहां की फीस पे कर रहा है, तो वो आपके सैलरी का पार्ट माना जाएगा। If cost of education child does not exceed one thousand per month not taxable, यानी हजार रुपए तक तो एग्जेम्प्ट है, हजार रुपए से ज्यादा सारा क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। In case of cost of education charge exist हजार रुपए per month taxable amount cost of education similar less the amount recover by employ. कहता है कि अगर in case if the cost of education per child exceed one thousand per month, तो हमारा होगा taxable value is equal to cost of education in the similar institute less amount recovered from the employer. मतलब बात कहने की वही बात है सीधी सी कि अगर उससे ज्यादा हुआ तो जितना एम्प्लॉयर पेड कर रहा है ना वो सारा आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। अदर केस के अंदर sir taxable value cost of education similar institute, मतलब वही बात कहना है जो मैंने कहा है। तो दोबारा एक शॉर्ट फॉर्म में बता देता हूं कि अगर आपको पढ़ाया जा रहा है, आपको ट्रेनिंग दिया जा रहा है तो एग्जेम्प्ट है, लेकिन आपके बच्चे को पढ़ाया जा रहा है तो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। अगर आप मालिक का खुद का स्कूल है तो दूसरे स्कूल का जो फीस होगा वो टैक्सेबल होगा। अगर मालिक का स्कूल नहीं है तो जितनी फीस पे कर रहा है वो टैक्सेबल होगा। अगर आपने मान लो कोई फीस उसको दे दिया तो क्या टैक्सेबल होगा? जवाब है सर नहीं टैक्सेबल होगा, वो तो रिकवर हो गया, उसे एग्जेम्प्ट कर देंगे। मतलब सर अगर मान लेते हैं कि पांच हजार रुपए डीपीएस का फीस है, मेरी सैलरी में से तीन हजार काट रहा है, तो कितने से टैक्सेबल होगा? सिर्फ और सिर्फ अगर मान लेते हैं कि पांच हजार रुपए फीस और मेरी सैलरी में से पूरे चार हजार रुपए काट रहा है तो कितना टैक्सेबल हुआ? एक हजार, और एक हजार तो हमारा वैसे भी क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखना है। इसके बाद सर मेडिकल फैसिलिटी आ जाते हैं बात।
मेडिकल फैसिलिटी की हम बात करते हैं सर, मेडिकल फैसिलिटी क्या है सर? मेडिकल फैसिलिटी की बात करें तो आपका मेडिकल की फैसिलिटी दी जाती है। तो ये पहले तक रीइंबर्समेंट का एक केस आता था जहां पंद्रह हजार रुपए तक का एग्जेम्पशन मिलता था, अब एग्जेम्पशन हटा दिया गया है। Medical treatment any hospital by the employer not taxable. अगर मालिक का ही, आप अपोलो हॉस्पिटल में काम करते हो, वहीं अपना इलाज करवाते हो, अपने फैमिली मेंबर का इलाज कराते हो, तो कोई टैक्सेबल नहीं होगा। Medical treatment in the hospital maintain the government, आप क्या करते हो, डिस्पेंसरी वगैरह में इलाज करा लेते हो, एम्स में इलाज करा लेते हो, तो वैसे भी आपका क्या खर्चा हो रहा है, तो टैक्सेबल नहीं होगा। अगर medical treatment hospital approved by chief commissioner, chief commissioner क्या होते हैं कि आपका सबका एक होता है, क्या कहते हैं उसको हम, ईएसआई होता है। ईएसआई आपने अगर नाम सुना हो तो ईएसआई हॉस्पिटल भी है यहाँ आसपास दिल्ली में कई जगह। तो हर किसी को जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं ना, तो उनका ईएसआई कार्ड बना दिया जाता है और उस ईएसआई के थ्रू वो अपना वहाँ ट्रीटमेंट कराते हैं। तो वो जितने भी ईएसआई हॉस्पिटल होते हैं, अगर वो अप्रूव्ड हैं, किससे sir, approved by chief commissioner of income tax, तो वहां पे आपका इलाज चल रहा है तब भी टैक्सेबल नहीं है। अगर हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पेड करते हैं तब भी आपका कोई टैक्सेबल नहीं है, क्योंकि वो तो हेल्थ इंश्योरेंस दे रहा है। अब बात करते हैं medical treatment hospital situated outside India. Sir India में और कहीं भी करेंगे ना तो फुल्ली टैक्सेबल है, लेकिन अगर आउटसाइड इंडिया जाते हैं तो आउटसाइड इंडिया में दो चीजें आ जाती है सर, एक आपको भी जाना है और एक आपको बीमारी का भी इलाज करना है, यानी रहने का और जाने आने का भी खर्चा और आपके बीमारी का भी। अब जब आप बीमार हैं तो अकेले जाएंगे नहीं, अपने साथ एक अटेंडेंट लेके जाएंगे, उस अटेंडेंट का भी क्या होगा वो सारी बातें देखेंगे। तो क्या कहता है देखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेडिकल फैसिलिटी पे आ सकता है। कहता है कि medical treatment hospital situated outside India following nature, क्या कहता है, expenditure medical treatment exempt up to RBI tax. मतलब कहता है आरबीआई ने जितना अप्रूव्ड कर दिया ना भाई, इतना खर्चा कर ले तू तो उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। उससे ऊपर आरबीआई ने बोला तू दो लाख रुपए तेरा मैं एग्जेम्प्ट कर देता हूं, तो दो लाख तक एग्जेम्प्ट होगा, आपका खर्चा ढाई लाख हो गया और मालिक ने ढाई लाख पेड किया तो आपका पचास हजार सिर्फ सैलरी में जोड़ा जाएगा। इसका खर्चा कौन कर रहा है सर, ऑनर कर रहा है। अगर आप खुद कर रहे हो अपने पॉकेट से तो किस बात का सैलरी का पार्ट, जब मालिक करेगा तब होगा। कहता है ट्रेवल कॉस्ट और स्टे कॉस्ट, दो बातें हो गई। इन केस आपका जीटीआई, जीटीआई क्या होता है आपका, income from salary, income from PGP, income from other source, income from capital gain, सबको मिला के अगर दो लाख रुपए से आपका ज्यादा लेस पड़ता है आपका या इसके बराबर है तो it will be taxable if दो लाख। कहता है कि एग्जेम्प्ट हो जाएगा सर आपका ट्रेवलिंग का कॉस्ट है ना, हवाई जहाज से जा रहे हो, मालिक ने टिकट करा दिया है, चाहे टिकट पांच लाख रुपए का है, फर्क नहीं पड़ता। अगर आपकी जीटीआई इनकम दो लाख रुपए है, यानी आपकी सैलरी पचानवे हजार रुपए, एक, एक लाख पचास हजार की सैलरी और कोई इनकम नहीं है आपकी, तो आपका तो दो लाख से कम है ना। मालिक ने बोला जा भाई यूएसए में इलाज करा के आ जा, और मालिक ने बीस लाख रुपए की आपकी हवाई जहाज की टिकट करा दी, तो आपका फुल्ली एग्जेम्प्ट होगा। लेकिन अगर आपका मान लेते हैं कि सैलरी दो लाख दस हजार रुपए, तो दो लाख से तो एक्सीड कर गए, और मालिक ने पांच हजार रुपए का भी हवाई जहाज का टिकट करा दिया, तो फुल्ली टैक्सेबल। क्या फुल्ली टैक्सेबल? सिर्फ पांच हजार वाला पार्ट। तो वही कहता है। अब स्टे कॉस्ट की बात करते हैं तो स्टे कॉस्ट में कौन सा होता है, पेशेंट होता है और वन अटेंडेंट है का कितना है हमारा, जितना आरबीआई हमारा अप्रूव्ड कर देगा, उतना पार्ट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। कहता है payment annual premium personal accident policy affected by the employee not taxable. अगर हम आपके एक्सीडेंटल पॉलिसी के लिए प्रीमियम अगर आपको दिया गया है तो वो टैक्सेबल नहीं होगा। कई बार पूछ लेते हैं, वो ध्यान रखिएगा। आगे कहता है कि leave travel concession, leave travel concession का मतलब आप घूमने के लिए जाइए, आपको घूमने के लिए जाने दिया जाएगा। यहाँ पे लिख भी दिया है कि नॉट अलाउड अंडर सेक्शन 115 एबीसी, मतलब उसके अंदर नहीं मिलेगा। ये बेसिकली ना आपका लीव ट्रेवल कंसेशन जो है, है तो परक्विजिट्स, लेकिन उसके अंदर सेक्शन 10 के अंदर आता है, इसलिए इसको हटा दिया गया है। कहता है जर्नी थ्रू, अगर आप जाते हो हवाई जहाज से, लेकिन भारत के बाहर नहीं जाना, भारत में रहना है, इकोनॉमिक क्लास से अगर जाते हो तो भैया कोई टैक्सेबल नहीं है। अगर आप जाते हो ट्रेन से तो फर्स्ट एसी से चले जाओ, भारत के बाहर नहीं जाना है, कोई टैक्सेबल नहीं। बस से जाते हो तो डिलक्स बस से कोई टैक्सेबल नहीं है। अगर आप इसके अलावा जाते हो तो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। इसके बाद कौन कौन जाएगा, आप जाओगे और आपकी वाइफ जाएगी और उसके दो बच्चे जा सकते हैं। उसके अलावा ज्यादा हुए तो उसका पार्ट क्या होगा हमारा सर, टैक्सेबल हो जाएगा। सिंपल सी बात कही गई है यहाँ पे। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, अगेन कहूंगा मोटर कार। सर अगर हम मोटर कार की बात करें यहां तक तो क्या बात करता है मोटर कार? मोटर कार कहता है या तो मोटर कार क्या होगा, किसका होगा सर, पहले देखना ऑन्ड बाय द कार, या तो एम्प्लॉयर लेगा, एम्प्लॉयर लेगा, एम्प्लॉयर लेगा, एम्प्लॉयर लेगा। पहले जितने भी बात करूंगा सभी एम्प्लॉयर की बात करूंगा, कार मालिक का ही है भाई। अरे इतना एम्प्लॉयर, अब इसके बाद एम्प्लॉय। अभी बात करते हैं कार एम्प्लॉयर का ही है, तो कार एम्प्लॉयर के लिए होगा। आप खर्चने की बात करते हैं कार के इस्तेमाल की, कार मालिक का है। अब इस्तेमाल या तो आप पूरा अपना पर्सनली करोगे या पूरा ऑफिशियल करोगे या फिर दोनों करोगे, यही तीन बातें हो सकती है। अगर कार मालिक का है और अगर आप पूरा पर्सनल यूज कर रहे हो तो आपके सैलरी में जोड़ा जाएगा दस परसेंट कॉस्ट ऑफ कार, क्योंकि कार मालिक का है, बेनिफिट आप उठा रहे हो तो आपके सैलरी में कितना जोड़े, टेन परसेंट। तो आपका आप लॉजिकली देखो तो ये तो वही बात हो गई जो पहले बोला था यूज ऑफ एसेट्स, तो आप ऑफिस के एसेट्स को यूज कर रहे हो तो वहीं पे दस परसेंट वाली बात यहाँ घूम फिर के आ गई। साथ के साथ ड्राइवर जो दिया गया वो ड्राइवर को जितनी सैलरी जा रही है वो भी जुड़ जाएगा, साथ के साथ पेट्रोल वेट्रोल का खर्चा दे रहा है वो भी जुड़ जाएगा। लेकिन अगर कार पूरा ऑफिस के लिए यूज हो रहा है तो आपके सैलरी का पार्ट ही नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर कार दोनों हो, पार्टली ऑफिशियल और पार्टली पर्सनल, तो वहां पे आपका जोड़ना और डिटरमाइन करना बहुत मुश्किल है। तो उस सिचुएशन में वो एरिया बेसिस पे लेके, सॉरी एरिया नहीं, सीसी के बेसिस पे लेके चलेंगे। या तो आपका कार कितने सीसी से, 1600 सीसी से ज्यादा होगा या 1600 सीसी से कम होगा। अगर 1600 सीसी से ज्यादा हुआ, अब कार किसका है सर? कार मालिक का, और खर्च भी मालिक कर रहा है, इस बात का ध्यान रखिएगा। कार किसका है? मालिक का है, खर्च भी मालिक कर रहा है। तो 1600 सीसी से ज्यादा हुआ तो आपका 2400 रुपए पर मंथ, ड्राइवर 900 रुपए पर मंथ। 1600 सीसी से कम हुआ 1800 रुपए पर मंथ और ड्राइवर। मैंने क्या कहा, कार किसका है? मालिक का है, और खर्चा भी मालिक ही कर रहा है। अगर आप पर्सनल करोगे तो सब कुछ टैक्सेबल, 10% कार भी गया। ऑफिशियल करोगे तो कुछ भी टैक्सेबल नहीं। और अगर दोनों जगह है तो सीसी पे चले गया 1800 या फिर 2400 रुपए, डिपेंड ऑन कार की 1600 सीसी से ज्यादा है या कम है, और 900 रुपए ड्राइवर का लग जाएगा। लेकिन अगर खर्चा कौन कर रहा है सर? खर्चा आप खुद करते हो कार का। कार किसका है सर? मालिक का है। तो अगर पर्सनल है तो खर्चा तो आप ही कर रहे हो, तो कार का 10% ओनली एड ऑन होगा। और बात करते हैं अगर ऑफिशियल है तो उस सिचुएशन में जो खर्चा आप करोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो रिकवर कर लोगे, आपके सैलरी का पार्ट नहीं है। अगर दोनों जगह यूज हो रहा है तो वहां पे डिटरमाइन करना मुश्किल है, तो वहां पे इस लिमिट को घटा के कितना कर दिया गया, 600 और 900। 600 1600 सीसी से अंडर, बाकी के 900 कर दिए गए हैं। ड्राइवर के लिए हर जगह पे 900 900 रुपए एक्स्ट्रा एड ऑन किया गया है। तो ये तो हो गया हमारा पूरा कार जब मालिक का हो। लेकिन कार एम्प्लॉय का है और आप पर्सनल यूज कर रहे हो तो क्या फर्क पड़ता है, ले जाओ, हमें क्या मतलब, सैलरी का पार्ट ही नहीं है। आप पूरा ऑफिस के लिए यूज कर रहे हो तो अब देखना पड़ेगा खर्चा क्या है। अगर आप ऑफिस के लिए यूज कर रहे हो तो जितना भी आपको पेमेंट खर्चा हो रहा है उसमें से 2400 लिमिट या 1800 लिमिट को लेस करके बाकी आपके सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा। जैसे मान लेते हैं कार आपका है और आप दोनों जगह चला रहे हो, ऑफिशियल भी चला रहे हो, पर्सनल भी चला रहे हो, खर्चा मालिक पेड कर रहा है, तो खर्चा तो आ रहा होगा आपके पास 25-30 हजार रुपए, तो लेकिन दोनों जगह खर्च हो रहा है ना, तो हम क्या करेंगे उसमें से कुछ पार्ट माइनस कर देंगे और बाकी जितना रहेगा वो सैलरी के अंदर जोड़ दिया जाएगा। बाकी आपका इंपॉर्टेंट क्या है सर, मालिक का ही कार वाला पॉइंट ज्यादा से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने एम्प्लॉय का, एम्प्लॉयर का यहाँ तक खत्म कर दिया था सर। एम्प्लॉय की बात करते हैं तो फुल्ली पर्सनल यूज करते हो, रनिंग मेंटेनेंस करते हो, एम्प्लॉय का कार है और यूज कौन कर रहा है मैंने ऊपर टेबल में लिख भी दिया है, एक्सपेंस इनकर्ड और पर्पस क्या है। तो आप आ जाइए एम्प्लॉय वाले में। एम्प्लॉय का कार है और एक्सपेंस एम्प्लॉयर करता है तो फुल्ली ऑफिशियल यूज है तो नॉट टैक्सेबल। अगर सॉरी एम्प्लॉय का कार है, खर्चा एम्प्लॉयर करता है, फुल्ली पर्सनल यूज तो जो खर्चा कर रहा है सब टैक्सेबल। एम्प्लॉय का कार है, खर्चा एम्प्लॉयर दे रहा है, पार्टली ऑफिशियली पार्टली, तो जितना अमाउंट हो रहा है, जितना खर्चा हो रहा है जोड़ लीजिए, लेस कर लीजिए जो लिमिट दे रखा है पहले हमने, जो कि 1800 और 2400 वाली बात कही गई है।
एक होता है tool of car. Tool of car क्या होता है, आपको एक से ज्यादा कार दे दिया गया है, यानी तीन से चार कार दे दिया गया है। जब तीन से चार कार दे दिया जाता है तो गवर्नमेंट कहता है कि किसी भी एक कार को आप मान लीजिए कि आपका पर्सनल पर्पस के लिए यूज हो रहा है, बाकी कार का आप क्या करेंगे, दोनों मान लेंगे। जैसे आपको एक से ज्यादा कार दे दिया गया तो उससे बोला जाएगा सिंपल टूल ऑफ कार, और कार में क्या ऐड होता है, ten percent cost of car, ten percent cost of car add हो जाता है। तो गवर्नमेंट ने बोला हुआ है, और बाकी आपका ऑफिशियल और पर्सनल किसी एक को मानिए दोनों जगह पे। आपको जैसे फॉर एग्जांपल समझना, मैं थोड़ा कंफ्यूज नहीं करना चाहता, आपके पास तीन कार दिया, एक दिया आपको होंडा सिटी, एक दिया मर्सिडीज और एक दिया आपको वैगनार। बोला भैया तीनों कार है, आप तीनों पर्सनल ऑफिशियल तीनों लेके चल रहे हो, तो फिर लॉ ये कहता है कि भैया एक को हम पर्सनल और ऑफिशियल के जैसा ट्रीट करेंगे, बाकी दो को हम पर्सनल ही ट्रीट करने वाले हैं। ये क्या मतलब है भैया, कल होंडा सिटी से ऑफिस और घर का काम कर रहे हो, परसों मर्सिडीज से कर रहे हो, तो कोई भी एक कार, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सा कार। तो बोला गया भैया जिसको दोनों मानेंगे वहां पे टैक्सेबल कितना होगा, मैक्सिमम चौबीस सौ रुपए, लेकिन जिसको आपका पर्सनल कर दिया जाएगा तो वहां पे कॉस्ट ऑफ कार टेन परसेंट। जैसे बीएमडब्ल्यू मान लेते हैं एक करोड़ रुपए का है या मर्सिडीज, तो सीधा दस लाख रुपए कॉस्ट ऑफ कार आपके सैलरी में ऐड हो जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में समझदारी क्या कहती है, आप उस कार को ऑफिशियल और पर्सनल मान लो जो कि सबसे ज्यादा महंगी है, क्योंकि जिसको आपने ऑफिशियल और पर्सनल मान लिया उसमें तो चौबीस सौ ही जाएगा और बाकी सस्ती कार में आपका दस परसेंट कॉस्ट ऑफ कार जुड़ जाएगा। तो ये इसे बोलते हैं टूल ऑफ कार। आ जाए तो आप लिख सकते हो, प्रैक्टिकल में बहुत रेयर केस है। इसके बाद कुछ टैक्स फ्री है। टैक्स फ्री का मतलब भैया टैक्स लगेगा ही नहीं, जो कि याद करने वाली बात नहीं है, की पॉइंट है। मेडिकल फैसिलिटी टैक्स फ्री है कहने को, लेकिन कहां कहां टैक्स फ्री था अभी आपने पीछे देखा। ट्रेनिंग ऑफ एम्प्लॉय अभी आपको बताया था क्या है, एग्जेम्प्टेड है। यूज हेल्थ क्लब स्पोर्ट्स के लिए एग्जेम्प्टेड है। एक्सपेंस ऑन टेलीफोन जितना करोगे एग्जेम्प्टेड है। Employee contribution superannuation fund exempted है सर, लेकिन not exceed seven lakh fifty thousand employer per year. The premium paid by the employer, employer ने एक्सीडेंटल पॉलिसी, तो ये सारी बातें ना हम पहले कर चुके हैं, तो बस इस पे आपको नजर मारना है एक बार। अब आ जाते हैं sir important point, retirement benefit. या तो क्वेश्चन आपका रिटायरमेंट बेनिफिट का बनेगा या दूसरा बनेगा। यहां तक सर अगर दिन में दो मील है सौ होगा तो बिल्कुल सौ हो जाएगा, पचास तक एग्जेम्प्ट होगा, बाकी टैक्सेबल होगा। सर अट्ठाईस को एग्जाम है, इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दो, अभी बताएंगे, बस रुक जाइए। सुपर एनुएशन पीएफ का ही पार्ट है, तो एसबीआई के अंदर ये दिया जाता है, बेसिकली प्रोविडेंट ही फंड होता है, इस पे भी डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले कहते हैं कि रिटायरमेंट बेनिफिट, रिटायरमेंट बेनिफिट में सबसे पहला पार्ट क्या है सर, ग्रेजुएटी।
ग्रेजुएटी है ना, यस टेन टेन। सर ग्रेजुएटी के अंदर देखा जाए, सबसे पहले सेक्शन टेन की बात कर रहा है तो ये न्यू रिजिम में तो मिलेगा नहीं, तो ग्रेजुएटी या तो आपका कवर्ड होगा या नॉट कवर्ड होगा, या अगर आपका कवर्ड हुआ तो क्या करोगे सर, कवर्ड के केस में आपका एग्जेम्पशन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है ना, रिटायरमेंट के बाद मिलता है ना, तो पूरा क्या हो जाता है सर, एग्जेम्प्ट। एम्प्लॉय की डेथ हो गई ना तब मिलना है ना, तो पूरा क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। जॉब के ड्यूरेशन में आपने ग्रेजुएटी निकाला ना तो फुल्ली टैक्सेबल, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे नॉन गवर्नमेंट। अब इसके बाद करते हैं ग्रेजुएटी मिलता है रिटायरमेंट के बाद प्राइवेट एम्प्लॉय को, तो वहाँ पे देखना पड़ेगा कवर्ड है कि अनकवर्ड है। अगर कवर्ड है तो वहाँ पे तीन लिमिट चेक होगा, एक्चुअल रिसीव मैक्सिमम लिमिट बीस लाख रुपए, और कवर्ड की हम बात कर रहे हैं तो पंद्रह बटे में छब्बीस इंटू में लास्ट ड्रॉन सैलरी इंटू में number of completed year in excess of six month. अगर अनकवर्ड है तो वहाँ पे थोड़ा सा रूल चेंज हो जाएगा, एक्चुअल रिसीव मैक्सिमम लिमिट कितना बीस लाख, पंद्रह बटे छब्बीस की जगह पे पंद्रह बटे तीस, वहाँ पे एवरेज सैलरी आ जाएगा इंटू में last drawn number of completed year, और यहाँ पे फ्रैक्शन इग्नोर कर देंगे। और सर यहाँ एवरेज सैलरी कितने महीने का लेना है सर, दस महीने का एवरेज सैलरी लेना है। तो ये था सर हमारा ग्रेजुएटी। सैलरी का मतलब क्या है, वही है सर सैलरी का मतलब हर जगह, हालाँकि मैंने मीनिंग ऑफ सैलरी बच्चे पूछते हैं सर यहाँ सैलरी क्या होगा, तो आप चार्ट में देखेंगे तो क्या है salary basic DA any part of year more than six month, ये मैंने लिखा हुआ है। हालाँकि sir treatment of provident fund, provident fund की बात करें तो एक रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड है, एक अनरिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड है। रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड की बात करें तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा रखा है, अनरिकॉग्नाइज में रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा है। अगर आपको याद हो थोड़ा सा मैं कनेक्ट करूँ, पीजीपीपी में अनरिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड के अंदर पैसा डालोगे तो एम्प्लॉयर पी एंड एल के अंदर नहीं डाल सकता, थोड़ा सा वो अलग चैप्टर चला जाता है। रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में अगर आप कंट्रीब्यूशन करते हो तो दो चीजें कंट्रीब्यूशन होगी, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन तो एटीसी के अंदर डिडक्शन मिल जाता है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन बारह परसेंट तक एग्जेम्प्ट हो जाता है। ब्याज की बात करें नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक एग्जेम्प्ट होता है, बैलेंस विल बी टैक्सेबल। लेकिन अगर हम बात करते हैं अनरिकॉग्नाइज में तो जितना मर्जी पैसा जमा कर लो, आप कर लो, मालिक कर ले, कोई भी कर ले, कोई टैक्सेबल नहीं है। जब विड्रॉल होगा तब टैक्सेबल होगा। विड्रॉल कितना होगा? अब जब विड्रॉल करोगे तो चार चीजें निकलेगी, आपका पैसा निकलेगा, मालिक का पैसा निकलेगा, आपके पैसे पे इंटरेस्ट और मालिक के पैसे पे इंटरेस्ट निकलेगा। आपका पैसा जो होगा उस पर कुछ नहीं करना क्योंकि आपने जमा किया, आपने निकाला। जो मालिक का पैसा होगा सर वो टैक्सेबल हो जाएगा एज अ सैलरी, और जो मालिक के पैसे पे इंटरेस्ट होगा वो भी टैक्सेबल हो जाएगा एज अ सैलरी, लेकिन आपके पैसे पे जो इंटरेस्ट होगा वो टैक्सेबल हो जाएगा एज अ अदर सोर्स के अंदर जाके टैक्सेबल हो जाएगा। तो ये कहानी था हमारा इसका आरपीएफ का। पेंशन, पेंशन की बात करें तो पेंशन आपको सर कैसे हो सकते हैं, दो हो सकता है, कम्यूटेड और अनकम्यूटेड। कम्यूटेड की बात करें सर इसका भी एग्जेम्पशन नहीं मिलता सर क्योंकि टेन सेक्शन में है।
न्यू रिजिम में। कम्यूटेड की बात करें तो सर वो पार्ट जो आप लमसम इकट्ठा कर लेते हो, और अनकम्यूटेड की बात करें तो वो पार्ट जिसको आप हर मंथली रिसीव कर रहे हो। अगर आप अनकम्यूटेड की हम बात करें तो वो हमेशा सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा, कोई भी हो, चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो चाहे नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। कम्यूटेड की बात करें तो वो एग्जेम्प्ट हो जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए क्या हो जाता है टैक्सेबल। लेकिन वहां पे लिमिट चेक करेंगे कि विद ग्रेजुएटी मिल रहा है या फिर विदाउट ग्रेजुएटी। अगर विद ग्रेजुएटी मिल रहा है तो number one actual receive into में one by three of the full pension लिया जाएगा। अगर विदाउट ग्रेजुएटी मिल रहा है तो आपका actual receive one by two full pension whichever is lower, वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, balance will be taxable in the salary. Sir ये था हमारा पेंशन। इसके बाद एनपीएस की बात करते हैं तो एनपीएस के अंदर सीसीडी टू, हालांकि ये आपका एटीसी का डिडक्शन है लेकिन यहाँ सैलरी के भी अंदर आ जाता है, तो एटीसीसी कहता है कि आपको कंट्रीब्यूशन कहता है कंट्रीब्यूशन बाय द एम्प्लॉयर, तो दस परसेंट तक आपका क्या रहेगा, एग्जेम्प्ट रहेगा, बाकी का पार्ट आपका क्या हो जाता है सर, टैक्सेबल हो जाता है। और employer extend ten percent of salary plus में डीए प्लस में commission payable fix percentage on the turnover और एक lakh whichever is less also deductible कहां पे हो जाएगा, एटीसीसीडी टू के अंदर भी डिडक्शन मिल जाता है। तो दो जगह बेनिफिट मिल जाता है सर इसका। लीव सैलरी, लीव एनकैशमेंट की बात करें तो सबसे थोड़ा सा टिपिकल प्रैक्टिकल में तो पड़ता ही है, यहाँ पे हर जगह तीन लिमिट है, दो लिमिट है, अकेला यहाँ पे कितने लिमिट है, चार लिमिट है। तो लीव एनकैशमेंट होता है, लीव एनकैशमेंट क्या मतलब क्या होता है कि आपने छुट्टी मिला था, मैंडेटरी लीव मिला था, आपने लिया नहीं, आप घर पे बैठे रहे थे और या आप जॉब पे रेगुलर जाते रहे थे, आपने छुट्टी नहीं लिया, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या होगा, अगर ऐसा सिचुएशन हुआ तो अगर आपको एम्प्लॉयर तीस दिन से ज्यादा के साल में छुट्टी प्रोवाइड करता है तब तो आपको तीस दिन के हिसाब से ही कैलकुलेशन करना है, अगर तीस दिन से कम का करता है तो वो सही रहेगा। क्या होता है सर, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए तो एग्जेम्प्ट ही हो जाना है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में दिक्कत आ जाती है। चार लिमिट चेक करते हैं, एक्चुअल रिसीव तीन लाख मैक्सिमम लिमिट, टेन इंटू में एवरेज सैलरी और unused leave divided by thirty into में आपका एवरेज सैलरी जो भी आ रहा है उसको विच एवर इज लोअर क्या हो जाएगा हमारा एग्जेम्प्ट। एवरेज सैलरी का मतलब अब दो जगह एवरेज सैलरी का यूज हुआ है, एक यूज हुआ है एवरेज सैलरी कहाँ पे ग्रेजुएटी के अंदर, एक यूज हुआ है हमारा कहाँ पे एवरेज सैलरी पेंशन में। तो अब यहाँ पे देखिएगा एवरेज सैलरी, एवरेज सैलरी यहाँ पे क्या बोलता है कि average salary during ten month including basic salary consider computer compute retirement benefit के लिए। लेकिन जो यहाँ पे जो एवरेज सैलरी लिया जाएगा ना, जैसे कि मान लेते हैं पंद्रह तारीख को रिटायर हुआ है तो पंद्रह तारीख से पीछे का ही जोड़ा जाएगा एवरेज सैलरी में। लेकिन जो ग्रेजुएटी के अंदर है अगर पंद्रह को रिटायर हुआ है तो ये महीना छोड़ दो, पिछले महीने से दस महीने जोड़ो आप, यानी जिस महीने रिटायरमेंट हो रहा है उस महीने को और उससे पीछे महीने के दस महीने जोड़ने। लेकिन लीव एनकैशमेंट में जिस महीने रिटायरमेंट होता है वहीं से जोड़ना है आपने एवरेज, तो वो तो पूरा महीना ही काउंट हो गया, ठीक है ना।
अब एक बच्चे पूछते हैं सर डिडक्शन बता दीजिए कौन कौन सा मिलेगा एट्टी न्यू रिज्यूम में नहीं रिज्यूम में, तो ये सारे पॉइंट जितने लिखे हुए हैं इनका न्यू रिज्यूम में डिडक्शन नहीं मिलता है सर। क्या क्या सर यहाँ पे चार्ट में लिखा हुआ है, लेकिन काफी बच्चों को मैंने बोल भी दिया है तो लेकिन समझ में नहीं आ रहा था कई बार। कहता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर कोई भी फैसिलिटी मिलेगा, न्यू रिज्यूम बोलते हैं डिडक्शन। डिडक्शन का मतलब ये नहीं है कि आपका एटी सी से एटी यू, डिडक्शन का मतलब है कि आप जो खर्चे, जैसे कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है उसमें से सौ रुपए भी माइनस करने के लिए दे रहे हैं ना, तो दैट इज कॉल्ड डिडक्शन, ठीक है। और एक डिडक्शन हमारा होता है जो चैप्टर सिक्स में एटी सी से लेके एटी यू, तो उसकी बात नहीं कर रहा। कह रहा है कि भैया अगर स्पेशल इकोनॉमिक जोन में अगर आप ओल्ड रिज्यूम लेते हैं तो बहुत सारे फायदे मिलेंगे आपको, लेकिन न्यू रिज्यूम में कहता है एग्जेम्पशन जो पंद्रह सौ रुपए available clubbing of income minor child, कहता है exemption up to पंद्रह सौ available in the case of clubbing, तो सर ये तो मिलेगा, क्लबिंग वाले को नहीं छेड़ा इन्होंने। आगे कहते हैं अलाउंसेस एमपी एमएलए को, ये भी सर नहीं मिलेगा उसको जो एग्जेम्पशन मिलता था। स्टैंडर्ड डिडक्शन सेक्शन सिक्सटीन के अंदर नहीं मिलेगा सर। और इसके बाद कहता है प्रोफेशनल टैक्स डिडक्शन, ये भी नहीं मिलेगा सर। एडिशनल डेप्रीशिएशन याद होगा आपका पंद्रह परसेंट जो होता था, बीस परसेंट और पैंतीस परसेंट, बैकवर्ड एरिया में पैंतीस परसेंट, नॉर्मल आपका बीस परसेंट, तो ये भी नहीं मिलेगा। तो ये लिस्ट वो है जहां पे नहीं मिलने वाला। Exemption of perquisites in respect of food alcohol beverages पचास रुपए पर मील तक एग्जेम्प्ट है, बाकी आपका टैक्सेबल हो जाएगा। Provide through the paid voucher के through. Leave travel concession sir नहीं मिलेगा। हाउस रेंट अलाउंसेस का सर नहीं मिलेगा। स्पेशल अलाउंसेस जो कि आ जाता है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस वगैरह, लेकिन ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस बत्तीस सौ पर मंथ एम्प्लॉयर हु आपका ब्लाइंड है या डीफ है, क्लेम है, उनको सर मिल जाएगा, बाकी को नहीं मिलने वाला। Interest housing loan in case of two self occupied property, बहुत बच्चों ने बहुत बार पूछा, अगर आपके दो घर सेल्फ ऑक्यूपाइड हैं, दो घर, तब आपको ट्वेंटी फोर बी अलाउड नहीं करता न्यू रिज्यूम में, लेकिन अगर आपका एक घर ही है या फिर रेंटेड है, लेट आउट है, तब अलाउड कर देता है। कई बच्चे कंफ्यूज थे, बहुत बार पूछा भी था। आ, तो फिर उसकी मैं कहूंगा कि अगर ट्वेंटी फोर बी का डिडक्शन कहते हैं न्यू रिज्यूम में तो मिलेगा नहीं मिलेगा, तो जवाब नहीं मिलेगा अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है दो घर से ज्यादा। अगर आपका दो घर से यानी एक ही घर है सेल्फ ऑक्यूपाइड तो मिल जाएगा, और लेट आउट है तब तो मिलेगा ही मिलेगा। कई बार बच्चों का इसमें डाउट आया था ट्वेंटी फोर बी पे। Deduction of scientific research thirty five one, इसके ऊपर सर थ्योरी के क्वेश्चन बन सकते हैं, ये भी नहीं मिलेगा न्यू रिज्यूम में। और यहाँ पे आपको याद होगा टी कॉफी रबर वो पचास चालीस याद होगा चालीस साठ वाला एग्रीकल्चर इनकम में, तो वहाँ पे ऐसा नहीं है, वहाँ पे बोलेंगे भैया कुछ नहीं है, सब बिजनेस इनकम है, सब पे क्या कर दो आप, टैक्सेबल कर दो। डिडक्शन 80C से लेके 80U तक कुछ नहीं देंगे, सिर्फ हम एक डिडक्शन देंगे 80CCD2 का और 80 डबल जे डबल ए का और 80LA। ये दोनों जो आपके डिडक्शन है ये सर PGBP के हैं, जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड नहीं है। एग्रीकल्चर एग्जेम्पशन जी, एग्रीकल्चर में जो आपका, आपका एक्सटेंशन मिलता था प्रोजेक्ट को लेके वो भी नहीं मिलेगा। Capital expenditure pertaining specific business के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर करते थे आप, आपका pertaining to the specified business के लिए जो वहाँ पे मिलता था हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर, जैसे कि स्पेसिफाइड बिजनेस क्या है थर्टी फाइव ए डी, वो वही वाला आपका होटल हो गया, कोल्ड हाउस हो गया, याद है आपको स्पेसिफाइड बिजनेस जो कि हमने सेटअप में किया था। तो वहाँ पे आप जो भी खर्चा करते थे ना तो उसे पी एंड एल में, जैसे आपने वहाँ के लिए मशीनरी भी खरीदा तो पी एंड एल के डेबिट में दिखा सकते हो, हालाँकि मशीनरी पी एंड एल के डेबिट में नहीं आता, लेकिन कुछ स्पेसिफाइड एम्प्लॉय में बिजनेस में आता है। लेकिन ये सेक्शन बोलता है कि भैया अगर तुमने न्यू रिज्यूम ले लिया तो वो भी खत्म हो जाएगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन सर नहीं मिलने वाला, जो कि आपका था in case of family pension. Family pension को याद होगा अदर सोर्स में पंद्रह हजार रुपए की जो लिमिट है और one by third. Site restoration का डिडक्शन ये भी नहीं मिलेगा, एंटरटेनमेंट अलाउंस का नहीं मिलेगा। तो ये जितने भी पॉइंट लिखे हुए हैं ये सारे डिडक्शन आपको न्यू रिज्यूम में नहीं मिलता, जो कि आपको वन शॉट एक जगह पे मिल जाएगा देखने को। लेकिन ये बहुत ही ज्यादा कैसे गिवन है सर, बहुत ज्यादा आपका जैसे बोलोगे सर चिल्ड्रन एजुकेशन तो आया नहीं, तो यहाँ पे एक छोटी सी लाइन इसने लिख दी कि आपका कौन सा चिल्ड्रन एजुकेशन वाला जो बच्चा ढूंढ रहा होगा, मैं दिखा देता हूँ किसमें कवर्ड होगा। माइनर नहीं, यहाँ पे नहीं, सेक्शन दस बत्तीस का है ये, तो ये रहा, ये स्पेशल अलाउंसेस यहाँ पे कवर्ड हो जाता है। तो इसमें बोला है नहीं बोला है, हाँ टेन फोर्टीन ये रहा, तो इसके अंदर आता है। जिन्होंने आईटीआर किया होगा उनको तो याद होगा टेन फोर्टीन के अंदर लिखना है। तो ये सिंपल सी बात है। तो ये था हमारा सर किसका। अब यहाँ पे हमारा हो जाता है सैलरी खत्म और इसके बाद हो जाता है प्रैक्टिकल क्वेश्चन शुरू। तो सैलरी के अंदर मैंने पूरा पार्ट सिर्फ प्रोविजन रिवीजन कराया, सिर्फ प्रोविजन रिवीजन कराने से बात नहीं बनेगी, आपको पढ़ना भी पड़ेगा और पूरा पूरा आपको क्वेश्चन पढ़ के जाना पड़ेगा और प्रैक्टिस करके जानी पड़ेगी। थ्योरी के क्वेश्चन कब बताओगे जी? बता रखा है, बच्चे सुनते ही नहीं है, कई वीडियो भी बना दिया और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डाल भी दिया है। थ्योरी के जो है आपके फोल्डर में मिल जाएगा।